हेलो, नमस्ते, आप सभी को मेरा नमस्कार। मैं हूं डॉक्टर उत्तम कुमार लेंका। मैं एक कंसल्टेंट डर्मेटोलॉजिस्ट हूं, ट्राइकोलॉजिस्ट हूं। मैं कोलकाता में काम करता हूं। मैं स्किन और हेयर को लेके बहुत सारा वीडियोस बनाता हूं जो आपके हेल्प आएगा, और ये सारे वीडियोस मेरा YouTube channel doctor Uttam Kumar Lenka skin and hair channel में सेव रहता है। मैं आप सबको रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपको ऐसा कोई सब्जेक्ट में इंटरेस्ट है, ऐसा टॉपिक के बारे में जानने को इंटरेस्ट है, तो आप मेरा ये चैनल को सब्सक्राइब करिए और उसमें आपको सारे वीडियोस मिल जाएगा। बहुत सारा वीडियोस है उसमें, सारे टॉपिक के बारे में कवर होता है। अगर कोई भी आपको डाउट है, कुछ टॉपिक के बारे में आपको जानना है, तो आप मुझे यूट्यूब में मेरे चैनल में सब्सक्राइब करिए, कमेंट बॉक्स में लिखिए आपको कौन सा टॉपिक में बारे में, कौन सा कौन सा स्किन के बीमारी में बारे में जानना है, तो मैं बिल्कुल आपको बताऊँगा इसके बारे में। तो आज अब शुरू कर रहे हैं आज का दूसरा टॉपिक, जिस जो होगा Vitiligo के बारे में। Vitiligo यानी Safedi बोलते हैं इसको हिंदी में, कभी-कभी इसको white स्पॉट या ऐसे ही सादा दाग बोलते हैं, और बांग्ला में इसको सेती बोलते हैं। तो इसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे, ये सेती क्या होता है, किसको होता है, क्यों होता है, और अगर होता है तो इसका क्या इलाज होता है। तो ये Safedi एक्चुअली कुछ जो सादा दाग या सादा धब्बा होता है स्किन में, हमारा बॉडी में कोई भी जगह में हो सकता है, और बाल, ये स्किन में भी होता है और बाल में भी होता है, कभी-कभी बाल भी सफ़ेद होता है। तो ये क्यों होता है, पहले समझते हैं कि हमारा रंग कहाँ से आता है। स्किन में जो रंग होता है मेलानिन है, तो ये क्या होता है। एक्चुअली हमारा स्किन में दो लेयर होता है, ये एपिडर्मिस और डर्मिस। सुपरफिशियल लेयर है, ऊपर वाला लेयर को एपिडर्मिस बोलते हैं। वहाँ पे कुछ सेल्स होता है, जैसे कि सेल्स मतलब कोशिकाएं, सेल वाला मोबाइल वाला सेल नहीं है। तो ये कोशिकाएं जो होता है उसमें कुछ मेलानोसाइट्स, स्पेसिफिक मेलानोसाइट्स होते हैं, जिसको जो मेलानिन प्रोड्यूस करते हैं, मतलब स्किन का कलर जो पिगमेंट प्रोड्यूस करते हैं, जिसके वजह से हमारा स्किन में रंग आता है। कोई काला दिखता है, कोई गोरा दिखता है, कोई सांवला दिखता है, ये मेलानिन के वजह से होता है। अगर ये सेल जो मेलानिन प्रोड्यूस करते हैं, बनाते हैं, अगर ये सेल डैमेज होता है, ये कोशिकाएं अगर ख़राब हो जाएं, मर जाएं, डैमेज हो जाएं, तो हमारा स्किन में रंग नहीं बनेगा। तो ये डैमेज क्यों होता है, चलिए जानते हैं। ये एक्चुअली Vitiligo जो Safedi का बीमारी है, इसका एग्जैक्ट कॉज ये किस लिए होता है किसी को नहीं पता है, लेकिन ये थ्योरीज है, हाइपोथेसिस है, ये अनुमान किया जाता है कि शायद ये एक ऑटोइम्यून डिजीज है। पहले हम समझते हैं ऑटोइम्यून डिजीज क्या होता है। हमारा बॉडी में इम्यूनिटी है, ऑटो एंटीबॉडीज मतलब एंटीबॉडीज है जो हमारा आर्मी जैसा है, बॉडी के अंदर के आर्मी जैसा है, जो हमको डिफेंस में हेल्प करता है। बाहर के माइक्रो ऑर्गेनिज्म, बाहर के फॉरेन पार्टिकल्स, बैक्टीरिया हो, वायरस हो, ये सबसे हमको बचाते हैं। लेकिन कभी-कभी वो लोग जो एंटीबॉडी है वो हमारे खुद के सेल को पहचान नहीं पाते हैं, जिसके वजह से हमारा खुद का सेल को, कोशिकाओं को नष्ट कर देते हैं। यानी हम आपको एक नॉर्मल छोटा वाला एग्जाम्पल देते हैं। सपोज आपने अभी एक अजय देवगन का मूवी आया होगा, देखा होगा, क्या नाम है उसका, जिस मूवी में क्या दिखाया कि अजय देवगन का जो आर्मी था, मतलब उसका जो जो सोल्जर्स है, एक स्पेसिफिक ड्रेस पहन के जाते थे, और दूसरा जो अपोजिशन वाला आर्मी है या उनका जो सोल्जर सोल्जर्स है, जो सैनिक है, उनका कुछ अलग सा ड्रेस रहता है। कभी कभी अगर वो जो अपोजिशन वाला है, जो हमारा दुश्मन है, वो उसका ड्रेस हम हमारा लोग के ऊपर में पहना दे, तो हम लोग खुद भी नहीं पहचान पाते ना कि हमारा लोग है कि उनका लोग है, तो उसको मारने शुरू कर देते हैं। तो वैसे ही अगर बैक्टीरिया, वायरस ये क्या करते हैं या कोई इन्फेक्शन कभी-कभी क्या होता है, हमारा सेल का स्ट्रक्चर चेंज कर देते हैं, जिसके वजह से हमारा खुद का इम्यून सिस्टम मतलब एंटीबॉडी उसको पहचान नहीं पाता है और जाके वहाँ पे उसको डैमेज कर देता है, उसको वो सेल को मार देता है। तो ये होता है auto immune diseases. Auto immune diseases ये सिर्फ Vitiligo Safedi वाला बीमारी नहीं है, और भी बहुत सारा बीमारी है, जैसे ऑटो इम्यून थायराइडाइटिस, मतलब थायराइड के ग्लैंड के सेल को अगर अटैक करते हैं तो वहाँ पे थायराइड का प्रॉब्लम, प्रॉब्लम होता है। ये और एक होता है डायबिटीज़, ऑटो इम्यून डायबिटीज़ होता है। वहाँ पे अगर हमारा आइसलेट सेल जहाँ पे इंसुलिन सिक्रेट होता है पैनक्रियाज में, वहाँ पे अगर एंटीबॉडी जाके वहाँ पे अटैक कर दिए तो वहाँ पे इंसुलिन बनना कम हो जाता है, वहाँ पे डायबिटीज़ शुरू हो जाता है। और एक होता है पर्निशियस एनीमिया, एडिसन्स डिजीज़ और रूमेटॉइड आर्थराइटिस, ऐसे बहुत डिजीज़ है जो ऑटो इम्यून डिजीज़ है। ये आप थोड़ा माइंड में रखिए कि एक ऐसा भी एक डिजीज़ होता है जिसको बोलते हैं ऑटो इम्यून डिजीज़, जिस, जिसमें हमारा खुद का एंटीबॉडी, खुद का इम्यून सिस्टम हमारा खुद का कोशिकाओं को, सेल को, मांस को मारने लगता है, पहचान नहीं पा रहा है, जिसके वजह से प्रॉब्लम होता है। तो ये Safedi किस उम्र में होता है? नॉर्मली ये पैदा होने के बाद ही होता है। कंजेनिटल बहुत ही रेयर एक दो पाया गया है, ऐसे नहीं होता है, लेकिन पैदा होने के बाद आफ्टर बर्थ ये बीमारी शुरू होता है। तो ये कितना टाइप्स का होता है? ये नॉर्मली चार पांच टाइप का होता है, जो कॉमन टाइप है हम उसको डिस्कस करेंगे। एक होता है सेगमेंटल Vitiligo, बचपन में बच्चों में ज़्यादा दिखाई देता है। सेगमेंटल मतलब कोई एक जो हमारा नर्व है, स्पाइनल नर्व है, तो वहाँ पे उस रीजन में जाके सिर्फ होता है और बाकी जगह में नहीं होता है। जैसे कि कभी कभी आप लोग देखे होंगे यहाँ पे सिर्फ Safedi है, यहाँ पे Safedi है, कि नहीं तो यहाँ पे बॉडी में कहीं पे एक जगह में एक पार्ट में रहता है, पूरा बॉडी में वो कवर नहीं होता है, सिर्फ एक नर्व के डिस्ट्रीब्यूशन में एक छोटा सा जगह में वो Safedi या सादा दाग white स्पॉट रहता है। और एक होता है Vitiligo वल्गारिस, मतलब वो बॉडी में कहीं पे भी हो सकता है, चेहरा में हो, हाथ में, पैर में, बॉडी मतलब हेयर में, पूरा बदन में, टॉप से लेके बटन तक कहीं पे भी हो सकता है। इसको बोलते हैं Vitiligo वल्गारिस। वल्गारिस मतलब होता है द मोस्ट कॉमन टाइप्स, ये सबसे कॉमन वाला टाइप है। और एक होता है एक्रोफेशियल Vitiligo, जो कि हमारा बॉडी का अक्रल पार्ट्स, मतलब ये टिप जो हुआ, इसे हम हाथ ऐसे कर दिए बॉडी का तो ये एक हो गया अक्रल पार्ट, मतलब एंड पार्ट। हाथ में ये टिप ऑफ द फिंगर्स में होता है, ये लिप में होता है और पैर के टिप में होता है, पैर के उंगली में होता है, और कभी-कभी हमारा पेशाब के जगह में भी होता है। इसको बोलते हैं एक्रल Vitiligo और एक्रोफेशियल Vitiligo। ये बहुत रेजिस्टेंस होता है, मतलब treatment को रेजिस्टेंस होता है। अगर हम इसका treatment भी किया जाता है तो थोड़ा जल्दी ठीक नहीं होता है और जल्दी बढ़ता भी नहीं है। इसका बाद में, इसके बारे में डिटेल्स में treatment के बारे में बाद में डिस्कस करेंगे। तो और क्या होता है टाइप्स, फोकल Vitiligo. फोकल मतलब कोई जगह में, छोटा सा जगह में बस थोड़ा सा एक स्पॉट या दो स्पॉट हो गया है, उसको बोलते हैं फोकल Vitiligo. और इसके बारे में क्या बताएंगे, ये कंटाजियस नहीं है भाई साहब, ये कोरोना वायरस जैसा नहीं है कि आप किसी को टच कर लिए, किसी का Vitiligo है, सेती है, तो उसके साथ अगर आप हाथ मिला लिए, इससे थोड़ा मिल लिए, गले मिल लिए तो आपको हो जाएगा, ऐसा नहीं है। ये हमने बहुत सारा पेशेंट देखा है जो हमको आके कंप्लेन करते हैं कि आ, हमको इलाज बिल्कुल चाहिए, नहीं तो हम मर जाएंगे। हम पूछे क्यों भाई, क्या हुआ, आप ये सादा दाग के, के लिए मरना क्यों चाहते हैं? बोलते ही नहीं, हमारा समाज में, हमारा कम्युनिटी में इसको अछूत मानते हैं लोग, इसको छू, छूने के लिए भी नहीं आते हैं। ऐसा भी हाँ, ऐसे भी लोग हैं जो इसको ऐसे सोचते हैं। हम आपको ये वीडियो के बारे, वीडियो के माध्यम से बताना चाहते हैं कि ये Vitiligo जो है ये कॉन्टेजियस नहीं है, ये छूने से नहीं फैलता है। तो आप बिल्कुल बेफिक्र रहिए, आप ऐसे लोग से दूर मत रहिए, आप उनको इतना स्टिग्माटाइज मत करिए, उनको सोशली इतना मेंटली एम्बेरस मत करिए, आप उनके साथ मिलकर रहिए। ये Vitiligo किसी का फैमिली में अगर है तो बच्चे को होने का चांसेस है, ऐसा नहीं कि हंड्रेड परसेंट चांसेस है कि माँ बाप को है तो बच्चे को होगा ही होगा, ऐसा नहीं होता है। ज़्यादा रिस्क है, थोड़ा होने का चांसेस है। ऐसा Vitiligo को लेके बहुत सारे सेलिब्रिटीज भी है, जैसे आप माइकल जैक्सन का नाम सुने होंगे, उसको भी Vitiligo था, इसीलिए वो हमेशा हाथ में हाथ में ग्लोव्स पहन के रहते थे। ऐसे बहुत सारे मॉडल्स भी है अभी Vitiligo लेके। तो Vitiligo ऐसा कुछ सीरियस वाला बीमारी नहीं कि जिसको Vitiligo होता है मर जाता है। बहुत सारा लोग बोलते हैं कि डर में आता है कि Vitiligo है कि कुष्ठ है, देखिए थोड़ा हमको पहचाना, क्योंकि हम लोग इसकी dermatologist जो, जो है वो स्किन का, वो dermatologist लेप्रोलॉजिस्ट भी होते हैं, मतलब कुष्ठ रोग का स्पेशलिस्ट भी होते हैं, तो उनको पता है। तो ये Vitiligo और ये जो कुष्ठ रोग का जो सादा दाग, कुष्ठ रोग में भी सादा दाग होता है ना, तो उसको डिफरेंशिएट कैसे किया जाता है? कुष्ठ रोग का जो सादा दाग होता है उसमें सेंसेशन कम हो जाता है या नहीं रहता है, मतलब अगर वो सादा दाग को कोई टच करता है तो वहाँ पे उसको नहीं लगता है या नहीं तो कम लगता है। उसको अगर पिन प्रिक करते हैं, उसमें कोई चिमटी ऐसे काटते हैं, नाखून से दबाते हैं, तो उसको लगता नहीं है, नहीं तो कम लगता है। तो ये हुआ डिफरेंस करने, डिफरेंशिएशन करने के लिए, मतलब दोनों में अलग क्या है कि Vitiligo जो पैच है वो एकदम एसिम्टोमेटिक है, उसमें कुछ पता नहीं चलता है कि इसको, मतलब वहाँ पे सेंसेशन ठीक रहता है, उसको कोई सिम्टम्स नहीं रहता, उसको कोई तकलीफ नहीं होता है पेशेंट को, कोई खुजली नहीं होता है, कोई जलन नहीं होता है, कुछ नहीं, बस उसका थोड़ा मेंटल प्रॉब्लम होता है। मेंटल प्रॉब्लम क्यों होता है? क्योंकि सोसाइटी के वजह से लोग उसको बोलते रहते हैं कि आपका ये सफ़ेद दाग क्यों है, आप उसको इलाज क्यों नहीं कराते हैं, आप इसको क्यों ठीक नहीं कराते हैं। तो लोगों को ये समझाना चाहिए, जो भी ये वीडियो देख रहे हैं, हम सबको आप रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि ये वीडियो सब दूसरे से शेयर करिए कि Vitiligo जो Safedi है, जो सादा वाला बीमारी है, सादा वाला दाग वाला बीमारी है, ये छूने से नहीं फैलता है, कॉन्टेजियस नहीं है और इससे पेशेंट को हरासमेंट मत करिए, पेशेंट को सोशली अपने सोसाइटी से दूर मत रखिए। और इसका इलाज आजकल संभव है, पहले तो इसका इलाज नहीं था लेकिन आजकल ये इलाज हो रहा है। हम नहीं बोलेंगे कि एक दो महीना में इसका इलाज हो जाएगा, कभी-कभी इलाज में टाइम लगता है, बहुत टाइम लगता है, लेकिन आप ये डिपेंड करता है कि कौन सा टाइम में आप डॉक्टर के पास आए हैं। इसलिए कभी भी अगर ऐसा कोई सादा दाग शुरू होता है, आप नज़दीकी कोई डर्माटोलॉजिस्ट के पास जाइए, कोई अच्छा सा स्किन का डॉक्टर के पास दिखाइए। डर्माटोलॉजिस्ट को सारे कुछ पता होता है इसके बारे में, इसका treatment के बारे में, आपको अच्छे से काउंसलिंग करेगा, आपको इसके बारे में समझाएगा। इसके लिए क्या-क्या treatment अवेलेबल है हम आपको बता दें। अगर थोड़ा सा जगह कहीं पे अभी, अभी शुरू हुआ है, उसमें हम लोग सिर्फ क्रीम देते हैं, लगाने के लिए दवाई देते हैं। क्रीम में क्या हो सकता है? हो सकता है आपका स्टीरॉइड का क्रीम आता है, हो सकता है आपका टैक्रोलिमस होता है, पिमिक्रोलिमस होता है, और आपका कैल्सिपोट्रायल जो विटामिन डी का भी क्रीम आता है वो भी हेल्पफुल होता है, हाँ वो भी हम देते हैं। और उसके साथ साथ तो खेलिन होता है, सोरालेन आता है, वो कैसे यूज़ करना है वो dermatologist, dermatologist यानी स्किन का डॉक्टर आपको बताएगा। और वो डिपेंड करता है कि कौन सा जगह में है, आपका चेहरा में है कि हाथ में है या पैर में है, तो इसी उसी हिसाब से अलग-अलग फार्मूलेशन का स्टीरॉयड आता है कि कोई भी स्टीरॉयड क्रीम लेके नहीं लगाना है, चेहरा में कैसे लगाना, कौन सा वाला लगाना है, बॉडी में कौन सा वाला लगाना है, वो आपको डॉक्टर ही बताएगा, डर्माटोलॉजिस्ट ही बताएगा आपको। तो उसके बाद वो dermatologist, dermatologist जो है स्किन का जो डॉक्टर है, चेक करता है कि आपको कितना बड़ा एरिया इन्वॉल्व हुआ है, आपका बॉडी में छोटा जगह इन्वॉल्व हुआ है या बड़ा वाला जगह में इन्वॉल्व हो गया है, तो उसके हिसाब से भी वो डोज देता है। और दवाई कुछ खाने का भी दवाई आता है, खाने का दवाई में भी वो, वो आपको स्टीरॉइड भी दे सकता है, आपको साइक्लोस्पोरिन भी दे सकता है, मेथोट्रेक्सेट भी दे सकता है, आजाथायोप्रिन भी दे सकता है। बहुत सारा ऐसा दवाई होता है जो इस बीमारी में हेल्प करता है। वो पहले कोशिश करेगा कि ये डिजीज का स्प्रेड को बचाए, मतलब आपको जब बढ़ रहा है, फैल रहा है बीमारी, उसको पहले रोकने के लिए वो कोशिश करेगा। एक बार वो बीमारी रुक गया तो उसके बाद वो रंग बनाने वाला दूसरा वाला दवाई शुरू करता है। और ये जो जितना भी हमने ओरल मेडिसिन खाने का दवाई के बारे में बोला, ये सारे दवाई डर्माटोलॉजिस्ट ही देगा, स्किन का डॉक्टर ही देगा और कोई भी डॉक्टर नहीं। तो वो आपको पहले असेस करेगा, ये सब दवाई देने से पहले आपका ब्लड टेस्ट करेगा, आपका हिस्ट्री लेगा, कोई दूसरा बीमारी है कि नहीं, सारे दवाई का साइड इफेक्ट्स भी रहता है, कौन सा डोज में देना है वो उसको लेने से पहले आप बिल्कुल आपका स्किन के डॉक्टर को पूछ के ही लीजिए, वैसा बिल्कुल मत लीजिए क्योंकि बहुत सारा साइड इफेक्ट रहता है, बहुत लंबा दिन के लिए चलना है, इसलिए दवाई से साइड इफेक्ट से भी आपको बचना है, नहीं तो आप स्किन का रंग ठीक करते करते कभी देखे लीवर खराब हो गया, कभी आपका बोन मैरो सप्रेशन हो गया, कभी आपका किडनी फेलियर हो गया, तो ये तो बड़ा डेंजरस है ना। तो आप सिर्फ दाग के सफ़ेद दाग को ठीक करने के लिए आपका इंटरनल ऑर्गन तो खराब नहीं करेंगे। तो वैसा वाला जब भी, भी दवाई शुरू होगा वो बिल्कुल डॉक्टर के ऑब्जर्वेशन के ही बाद ही शुरू होगा। डॉक्टर ही अब देगा आपको कौन सा दवाई देना है। और ये दवाई के साथ साथ दूसरा भी treatment अवेलेबल है, क्या है? नैरो बैंड थेरापी होता है। नैरो बैंड थेरापी मतलब जो यूवी बी रेज रहता है ना, अल्ट्रावायलेट बी रेज, हमने दूसरा वीडियो में, हमारा पुराना वीडियो में आप लोगों को बताया है कि अल्ट्रावायलेट बी रेडिएशन से आपका स्किन में टैनिंग होता है, कालापन आता है। क्यों आता है? क्योंकि उसमें एक एक्टिविटी ऐसा प्रॉपर्टी है जो आपका मेलानोसाइट को स्टिमुलेट करता है, जिसके वजह से आपका मेलानिन मानी रंग प्रोडक्शन होता है, रंग तैयार होता है। तो इसीलिए हम वो लाइट भी यूज करते हैं आपका treatment के लिए। वो लाइट हो सकता है hand held derma, hand hold, sorry, hand held UV lamp बोलते हैं उसको, मतलब छोटा वाला हाथ में पकड़ने वाला लैंप होता है। अगर आपका बॉडी में दो तीन छोटा छोटा स्पॉट है, पूरा बॉडी में नहीं है, तो वो लैंप आता है, लैंप लेके आप उसको लाइट दिखाना है, कितना टाइम दिखाना है, कितना दिन दिखाना है, हफ्ते में कितना बार दिखाना है, कौन, वो सब आपको आपका स्किन का डॉक्टर जब देगा तब बताएगा। और अगर पूरा बॉडी में आपका वाइट हो गया है, पूरा बॉडी मतलब बहुत ज़्यादा एरिया अगर इन्वॉल्व हो गया, तो नैरो बैंड का चैम्बर आता है, बड़ा बड़ा ट्यूबलाइट नैरो बैंड का मतलब अल्ट्रावायलेट बी रेडिएशन का लैम्प ट्यूबलाइट आता है, बड़ा वाला एक घर रहता है, घर के अंदर आपको डॉक्टर घुसाएगा, उसका टाइम सेट करेगा, कितना मिलीजूल या कितना एनर्जी में लाइट जाएगा, उसका डोज होता है, सेटिंग्स होता है, वो स्किन का डॉक्टर को पता है, वो आपको देगा। वो बहुत ही इफेक्टिव है, लेकिन ये थोड़ा कॉस्टली होता है। जो लोग अफोर्ड कर पाएंगे उनके लिए ये treatment अभी फर्स्ट लाइन ऑफ थेरापी है। ये थेरापी के बाद और क्या अवेलेबल है आपका, अभी एडवांस थेरापी आ रहा है, ये कल्चर होता है, सेल कल्चर थेरापी होता है, लेकिन ये बहुत ही कॉस्टली है। ये अगर कोई जगह मतलब एकदम रेस्पॉन्ड नहीं कर रहा है, लिप में है पूरा, आपको हमेशा प्रॉब्लम तकलीफ देता है, तो वैसा वाला आप बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं, लेकिन ये बहुत महंगा होता है। और, और क्या होता है, पंच ग्राफ्टिंग होता है। पंच ग्राफ्टिंग मतलब आपका शरीर से जहाँ पे नॉर्मल स्किन है वहाँ से छोटा छोटा one to two millimetre size का छोटा छोटा चमड़ी काट के आपके जहाँ पे Safedi वाला दाग है वहाँ पे ग्राफ्टिंग किया जाता है। वो सफ़ेद वाला चमड़ा को निकाल के वो नॉर्मल चमड़ा वहाँ पे लगाते हैं ताकि वहाँ पे जल्दी से जल्दी ठीक हो जाए, रंग आ जाए। ये होता है मिनी पंच ग्राफ्टिंग। कभी कभी ब्लिस्टर ग्राफ्टिंग होता है, थिन स्किन ग्राफ्टिंग होता है, स्किन एकदम काट के भी लगाते हैं। ये सारे सर्जरी भी अवेलेबल है और ये सर्जरीज मैक्सिमम आपका stable vitiligo and segmental vitiligo में ही काम करता है। ये क्या होता है, सेगमेंटल हमने जो बोला आपको कि बॉडी के एक पार्ट में ही रहता है, कोई भी एक पार्ट में, वो ज़्यादा बढ़ता नहीं है। तो वैसा अगर Vitiligo है तो सर्जरी बिल्कुल फास्ट चॉइस है, आप सर्जरी कराइए, बहुत अच्छा से रिस्पॉन्स होगा। अगर और, और क्या बोला हमने, स्टेबल Vitiligo. स्टेबल क्या होता है, अगर लास्ट एक साल में आपका Safedi का दाग बढ़ा नहीं है, कहीं वो पुराना वाला दाग नहीं बढ़ा है, नहीं तो और कोई नया दाग नहीं आया है, तो ये होता है स्टेबल Vitiligo. तो ये क्राइटेरिया होता है, कोई भी सर्जरी करने से पहले डॉक्टर इसको देखता है। अगर ऐसा क्राइटेरिया फुलफिल नहीं होता है, आप डॉक्टर के नहीं जाके नहीं बोल सकते कि हमारा सर्जरी करा दीजिए, हम जल्दी से ठीक हो जाएंगे। करने से आपका रिजेक्ट हो जाएगा, जो भी आपका ग्राफ्ट लगाया होगा वो भी नष्ट हो जाएगा, फालतू का आपका पैसा बर्बाद हुआ, डॉक्टर का टाइम बर्बाद हुआ। तो इसीलिए ये आपको सही हिस्ट्री देना है, डॉक्टर को सही से बताना है कि आपका सच में बढ़ रहा है कि नहीं बढ़ रहा है। नहीं तो अगर गलत बोलेंगे कि हम सर्जरी करा लेंगे जल्दी ठीक हो जाएंगे, तो ये आपके लिए नुकसान है, आपका सर्जरी एकदम बर्बाद जाएगा। तो ये स्टेबिलिटी एक मेन फैक्टर है, इसको देखना पड़ता है सर्जरी से पहले। और क्या होता है, माइक्रो पिगमेंटेशन होता है या टैटूइंग होता है। टाटू करते हैं ना आप लोग, पता है, जैसे आप लोग सब टाटू करते हैं। हाँ, स्किन का डॉक्टर भी टाटू करते हैं। आपका अगर कोई Safedi दाग हो, लिप में हो गया या ये हाथ पाथ में हो गया, बहुत दिन से हुआ, ठीक नहीं हो रहा है और आप सर्जरी कराना नहीं चाहते हैं, तो आप क्या करेंगे, टाटू, मतलब वहाँ पे कुछ आपका स्किन का कलर का टाटू आता है, वो आपका जो डर्माटोलॉजिस्ट है, कुछ कुछ डर्माटोलॉजिस्ट जो इसके लिए ट्रेंड है, वो आपके वहाँ पे कलर छोड़ देते हैं या कलर डाल देते हैं, ताकि आपको किसी को पता नहीं चले कि यहाँ पे क्या है। और एक होता है आपका क्या बोलते हैं, कैमोफ्लेज होता है, मतलब मेकअप होता है। कुछ कुछ लोग का treatment चल रहा है लेकिन वो रेस्पॉन्ड कर रहा है लेकिन स्लो हो रहा है, तो उनके बीच में अगर वो कोई पार्टी अटेंड करना चाहते हैं, कहीं जाना चाहते हैं, सोशल गैदरिंग में जाना चाहते हैं, उनको तकलीफ होता है या प्रॉब्लम होता है, तो तब ये कैमोफ्लेज यूज कर सकते हैं। मतलब ये मेकअप जैसा कुछ प्रोडक्ट आता है, क्रीम आता है, जो आपको डर्माटोलॉजिस्ट के पास जाना है, स्किन का डॉक्टर के पास जाना है, वो आपको बताएंगे आपका स्किन का कलर कौन सा है, आपके कलर के साथ कौन सा कलर मैच आएगा, उसका नंबर रहता है, वो नंबर आपको देंगे, वो दवाई जाके या वो क्रीम जाके आपको दुकान से खरीदना है, वो कैमोफ्लेज या वो क्रीम लगा के, मेकअप या फाउंडेशन वाला क्रीम लगा के आप बाहर जा सकते हैं। वो बिल्कुल सात आठ घंटा तक रहता है, किसी को पता नहीं चलता है, पूरा मेकअप हो जाता है। तो ये treatment बहुत सारा अवेलेबल है। और एक होता है लेजर treatment, excimer या एक्साइमर लेजर बोलते हैं, ये भी अवेलेबल है लेकिन बहुत महंगा है। अगर छोटा वाला कोई जगह है तो वहाँ पे अच्छा काम करता है। और एक ओरल सोरालिन होता है, कुछ खाने के बाद दवाई देते हैं हम, खाने के बाद जाके धूप में खड़े होते हैं तो वहाँ पे जल्दी से जल्दी कलर आता है। हाँ, और एक बात बताएंगे, treatment को कौन कौन सा पेशेंट जल्दी रिस्पॉन्ड करेंगे, किन में जल्दी treatment करने से जल्दी रिस्पॉन्स होगा और किन में नहीं होगा। कुछ फैक्टर्स होता है, क्राइटेरिया क्राइटेरिया होते हैं, हम आपको बता रहे हैं। अगर कोई पेशेंट का एज कम है, मतलब यंग है, एकदम छोटा होगा तो नहीं, तो उसका दवाई से जल्दी असर होता है, अच्छा रिस्पॉन्स होता है। अगर किसी का Vitiligo हुआ है और वो Vitiligo जो Safedi है, जैसे कि फेस में हो, तो वो दवाई से जल्दी रिस्पॉन्स करता है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे हमेशा फेस हमारा खुला रहता है ना, अब तो फेस को हमेशा ढक के नहीं जाते हैं, तो वहाँ पे सनलाइट गिरता है तो अल्ट्रावायलेट रेडिएशन के वजह से वहाँ पे पिगमेंट मेलानिन जल्दी प्रोड्यूस होता है, वो जल्दी ठीक हो जाता है। और जहाँ पे हेयर से हमारा बॉडी में यहाँ पे भी हेयर है और हाथ में भी अगर है, तो जहाँ पे ब्लैक हेयर से जहाँ पे काला काला माने हेयर है वहाँ पे भी जल्दी आपका treatment को रिस्पॉन्ड करता है। जहाँ पे हेयर नहीं है, मतलब ये लिप में हुआ, ये हाथ में अगर किसी का हुआ, ये उंगली में हुआ और पैर के उंगली में, ये सब जगह में, और कभी कभी पेनिस में होता है, पेशाब के जगह में, तो वहाँ पे भी अगर ये Vitiligo Safedi का दाग होता है ना, ये जल्दी बढ़ता है ना ये जल्दी कम होता है, ये बहुत प्रॉब्लमेटिक है। तो ये इसके लिए आपको धैर्य रखना पड़ेगा, बहुत टाइम लगता है, इसके लिए सर्जरी भी होता है। तो हमने जो जो सर्जरी बोला है। और, और क्या होता है, अगर बोनी प्रोमिनेंस मतलब कोई हड्डी के ऊपर है, ये जैसे जॉइंट हुआ, ये जॉइंट हुआ, ये हुआ, यहाँ पे अगर कोई जॉइंट के ऊपर हुआ तो वहाँ पे भी जल्दी जल्दी रिस्पॉन्ड नहीं करता है, treatment जल्दी काम नहीं करता है। अगर उम्र ज़्यादा हो गया, कोई आदमी का एज बहुत ज़्यादा हो गया, तब treatment कराना आ रहा है, तब भी रिस्पॉन्स ज़्यादा जल्दी नहीं मिलता है। कोई अगर किसी का बहुत एक्सटेंसिव है, बहुत सारा हो गया है, तभी भी ये treatment जल्दी काम नहीं करता है। हाँ, और एक क्या एक टाइप का Vitiligo हम बता रहे हैं जो Vitiligo यूनिवर्सलिस बोलते हैं, मतलब पूरा बदन में पूरा सफ़ेदी हो गया है, वाइट हो गया है, लेकिन थोड़ा बहुत पार्ट अब बच गया है, और माने पूरा सफ़ेदी है और बीच बीच में जो नॉर्मल कलर है वो है, जिसके वजह से उसको काला काला पैच लग रहा है, उसको भी एक दिखने में ख़राब लगता है। तो वैसे केसेस में कुछ ब्लीचिंग क्रीम आता है, वो डॉक्टर dermatologist देते हैं, वो देने के बाद वो पूरा सफ़ेद हो जाता है, तो एक यूनिफॉर्म स्किन कलर हो जाता है, पूरा शरीर एक ही कलर जैसे दिखता है। तो वो भी treatment अवेलेबल है, वो भी करा सकते हैं। तो और खाने पीने में ऐसे कोई परहेज नहीं होता है, नॉर्मली सब कुछ खा सकते हैं। बहुत लोग पूछते हैं क्या खाना है नहीं खाना है, तो अच्छे से। और एक चीज़ है, स्ट्रेस से भी होता है, तो आप स्ट्रेस मत लीजिए, बिल्कुल थोड़ा स्ट्रेस फ्री रहिए। ये बीमारी से आपका इंटरनल कोई प्रॉब्लम नहीं होता है, आप कॉन्फिडेंट रहिए, डॉक्टर के पास जाइए, आपका इलाज कराइए, और योगा हुआ, प्राणायाम हुआ, एक्सरसाइज हुआ, ये बिल्कुल करिए, मेडिटेशन करिए, स्ट्रेस फ्री रहिए। स्ट्रेस की वजह से ये Vitiligo कभी कभी बढ़ता है, स्ट्रेस की वजह से सिर्फ Vitiligo नहीं, बहुत सारा बीमारी बढ़ता है, स्किन का ग्लो भी खत्म हो जाता है। तो इसलिए स्ट्रेस भी अपना लाइफ में कम करिए। और इतना ही बोलेंगे, और कोई डाउट है तो मेरा कमेंट बॉक्स में, यूट्यूब में आप सब्सक्राइब करके वहाँ पूछ सकते हैं। Thank you. आशा करता हूँ आप लोग सब सही है, कोरोना से अच्छे से लड़ रहे हैं, घर में रह रहे हैं। नमस्कार, फिर मिलते हैं कल। Thank you.